हेलो गाइस वेलकम बैक टो मैंच चैनल स्वाजिस खाना की चमने आपसे भी का स्वागत है तो आज हम बनाने जा रहे हैं चिकन और पालक जिसके लिए हमने चिकन ले लिया और यह पालक है साबुद पालक है जिसे हमने अच्छे से दोली है आप देख सकते हैं तो आगे में इसकी recipe है वो आपको बताती रहूँगी साथ के साथ तो गयाइस इस तरीके से जो है पालक के कटिंग करनी है आप देख सकते हैं बड़ा-बड़ा काटना है जादा बारदिगम काटना है इसको लेगी कि इस तरीके से साब जो पालक है बहूं काटने के बाद फिर मैं आपक तो गाइस इस तरीके से पालक की कटिंग कर लें इस तरीके से जादा बारीक ने करना बड़े बड़े काटने हैं तो आप देख सकते हैं हम इस पालक को उबालेंगे जिसके लिए मैंने फ्राइपन ले लिया और इसके अंदर पानी उबलने रखते हैं अब हम इसके अंदर थ पानी अच्छे से घरम हो चुका है आप देख सकते हैं और अब इसके अंदर पालक आपको दिखाऊंगी तो आप देख सकते हैं पालक जो है एकदम ग्रीन है और उबल चुका है अच्छे से कलर चेंज नहीं हुआ है इसका एकदम ग्रीन है जासा कलर होता है वैसा है आप देख सकते हैं तो अब इसको इस तरीके से छान लें पानी इसका अलग कर दें देख सकते हैं तो इस तरीके से पालक का पेस्ट बना लें इस तरीके से पीच लें पालक को तो गाइज प्राइप तो गाइस यह प्याज और लैसन अद्रग का पेस्ट चाहिए और यह टमाटर और हरी मेर्ची का पेस्ट है यह भी हम साग में यूज करेंगे तो गाइस अच्छे से गरम हो चुका है अब इसके अंदर खड़े मसाले डालेंगे यह इवाल मासाले देख चटा और आज अचे ऊच्छा श desap fi हैं अच्छाएक नियुक के जोड़ेंगे ताका प्याज जाय इवह अच्छे से भून जाये तो ग्लाइव ह Vielleicht अच्छे से भून चुके आप देख सकते हैं कि अच्छे से बून रहिकि की अच्छे तरिक इस चुर् वेज तो प्याज बून चुकि हमतों, दिनके थे शंपताता ने प्याजू बून्चुकी हूं, चुछीन छीन पूनीच नियुक्षप आफ बीगर तके है difzie तामाटा रोड हरी मिंड्ची का पेस्टा या उड्ट करें हैं उसको भी अच्छे से भूण लेंगे तो अच्छे तरीकसे अच्छाझे से अच्छे से अच्छे से मर्शागे में लाइटों। अब इसके अंदर मसाले आइट करेंगे तो मैं आपको दिखाते हूं यह है एक चमच हल्दी पाउडर जो क्या आप देख सेखते हैं एक चमच धन्या पाउडर एक चमच नमक है यह तो आधी चमच है यह मोटी PCV मिर्ची है यह चिली फिलिक्स जो आते हैं वो है यह और एक चमच यह मिर्ची का पाउडर यह नमक आप अपने हिसाब से डाल सकते हो आप अगर आप ज्यादा खाते तो उसकाथ से नमक आप अपने हिसाब के अनुसार कर लें जाकर आप खाते हैं अच्छी तरीके से चिकन को मिक्स कर दें और रही हाइं तो देख सकते हैं यह मिसके अंदर घा आड़ कर रहे हैं तो एक चमच महस्त बड़ी एक कप भी ले सख़ते हो आप ए-क कप धना कर दें तो इसको अपनी ज्यु चिकन उसमें मिक्स कर दें अच्fig तो इस तरीके से चिकन में धाय को अच्छे से मिक्स कर देें मसाले के साथ एक से दो packaged लिए बाहई कर दर्पकाने के यह तक दर हम पत्पकों कौने हैं ले एक शोड़ा दशी ओ Smells मसाला है तो गरा मसाला अड़कर लिए और यह यह एक बड़ा चमन जीरा पाऊडर प्रिलिशाए लिए अब इसके अंदर यह च्छेंड जो हमने पाल्ग का पैस्ट बनाया तो आप देच्छते हैं जो आप पाल्ग पीस न कर देंगे और में हमने पालक में कोई कलर या कुछ भी यूज नहीं किया जो ट्रीक बताई थी सिक्रूसी से आप देख सकते हैं कितना ग्रीन है हमारा पालक अभी भी वरना जैसे काला काला सा पालक हो जाता है बिल्कुल नहीं है और आप एक बड़ जरूर ट्राय करना यह रेस्पी बह तो गैस थोड़ा सा पानी आड़ करेंगी ताकि जो पालक है अच्छे से पख जाए और चिकन भी अच्छे से पख जाए यह आदी को टोड़ी पानी होईगा तो आप अपने कोडिंग भी पानी डाल सकते है अगर आप थोड़ा जादा ग्रेवी वाली खाना चाथे तो उस तो गाइस चिकन जो है बन चुका है और आप देख सकते हैं अब हम इसके अंदर एड़ करेंगे गी और यह हमारा देशी घी तो यह शुद्ध गी है इसको एड़ करेंगे अब चिकन में इससे टेस्ट अच्छा लता है बहुत टेस्टी लगते चिकन तो गैस दस से पंदर मिनट इसी तरीके से घी डाल के पकाएंगे अगर आपके पास घी ना हो तो आप बटर भी उसकर सकते हो कोई जरूर नहीं कि घी उसकरना बटर भी उसकर सकते हो पर आप एक बड़ जरूर ट्राइब करना बहुत ज़्यादा ची रैस्पी बन के तयार होती है यह बहुत देख सकते हैं पालक और चिकन बनके रैडी हो चुके हैं कितना बढ़िया कलर आया है मारे पालक में तो आप तो वीडियो अच्छे लगी है चानल को लाइक करें सुस्क्राइब करें मैं आपको एक सर्फ करके दिखाऊंगे यह तो आप कमेंट करके ज़रूर बताना आपक इसकी भी वीडियो पड़ी हुए है हमारे वीडियो में तो आप जाके विजिट करके देख सकते हो वीडियो अच्छी लगी हो चानल को लाइक करें सुस्क्राइब करें शेयर करें थैंक्स पॉर वाचिंग